तो अगर आप NEET 2020 की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं एडमिट कार्ड से रिलेटेड। NEET 2020 के एडमिट कार्ड से रिलेटेड एनटीए ने इस बार कुछ अपडेट जारी की हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि आपके NEET 2019 में नहीं थे। तो ये वीडियो आपके लिए इस वजह से भी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि अभी आपके पास समय भी बचा हुआ है एग्जाम में, और इस समय पर अगर आप कोई गलती कर रहे हैं इस एडमिट कार्ड से रिलेटेड तो उसको आप ठीक भी कर सकते हैं, समय रहते उसको सुधार सकते हैं। क्योंकि अगर आप पूरी साल कितनी भी अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं और अगर ज़रा भी चूक आपसे इन जगह पर हो जाती है, कोई भी गलती अगर आपकी छोटी सी भी यहाँ पर हो गई तो आपकी तैयारी का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि आपको एग्जाम में बैठने ही नहीं दिया जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। साथ ही इस वीडियो के एंड में भी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए, तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसको भी जरूर देखिएगा। आइए वन बाई वन बात कर लेते हैं नीट एडमिट कार्ड से रिलेटेड कौन सी जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात, नीट का एडमिट कार्ड कब आ रहा है आपका? 27 मार्च। इस महीने 27 मार्च से आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि इस बार जो है एनटीए ने कुछ अपडेट किया है। आपका जो है एडमिट कार्ड वो दो पेज में डाउनलोड होगा। एक में तो आपका एडमिट कार्ड होगा ही, जहां पर आपको पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ लगाना होगा। दूसरा जो होगा आपका पेज, उस पर आपको पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ लगाना होगा। जब आपने नीट का फॉर्म भरा होगा तब आपने पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ बनवाया होगा। अगर नहीं बनवाया है तो इसको बनवाइए। इसका जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको बनवाना है, क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और ये आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये भी मैं आपके लिए बताऊंगा अभी। तो यहाँ पर पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ की मैं बात करूं तो दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपके पास होने चाहिए इस समय पर, वही वाले जो आपके एडमिट कार्ड में लगेगा। साथ ही साथ जो आपका, आप जब नीट का एग्जाम देने जाएंगे तो आपकी जो अटेंडेंस शीट है वहां पर लगेगा। और ये होना कौन सा चाहिए, वो होना चाहिए जो एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आपने जो है वो लगाया था। तो वो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपके लिए, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपके लिए होने चाहिए आपके पास। एक तो इस पर लगाने के लिए, दूसरा अटेंडेंस सीट पर आपको लगाने के लिए। एक क्या होना चाहिए, एक आपका पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ होना चाहिए। अब ये पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ का साइज क्या होगा ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो होगा 4x6 का। कलर फोटो होना चाहिए, ब्लैक एंड व्हाइट होना चाहिए, तो ये कलर फोटो होगा आपका, लेकिन व्हाइट बैकग्राउंड के साथ होगा। व्हाइट बैकग्राउंड इसका होना चाहिए, अगर नहीं है तो बनवा लीजिए, ये भी आपको अपने साथ लेकर जाना है। साथ ही साथ जब एग्जामिनेशन सेंटर पर आप पहुंचेंगे तो आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं तो ये दो पेज आपके निकलेंगे जिसमें आपको ये पूरा काम करके जाना है। दूसरा आपको अपना आईडी प्रूफ भी है जो लेकर जाना है, बिना आईडी प्रूफ के आपका एंट्री नहीं होगी। बिना आईडी प्रूफ के तो छोड़ दीजिए आपका, अगर इन तीनों में से कोई भी अगर आपकी चीज़ें कमी होती हैं तो ये देखिए नोटिफिकेशन आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, एनटीए ने बोला है कि आपको एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर जाने ही नहीं दिया जाएगा, मतलब आपको एग्जाम देने ही नहीं दिया जाएगा, आपको बाहर कर दिया जाएगा तुरंत। समझ में आ रहा है? तो ये बिल्कुल भी गलती आपको नहीं करनी है। अगर इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये गलती बहुत सारे लोग जो है करते हैं। हालांकि जो लोग बार नीट का एग्जाम दे चुके हैं उनको इन सारी बातों के बारे में पता होगा, लेकिन जो इस बार पहली बार बैठने जा रहे हैं उनके लिए तो ये सारी बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो 2 पासपोर्ट साइज फोटो वो वाले जो एप्लीकेशन पर लगाए हैं, एक पोस्ट कार्ड साइज फोटो अगर नहीं बनवाया तो बनवा लीजिए। और आईडी प्रूफ कौन सा होना चाहिए, तो ये कुछ भी हो सकता है, आपकी वोटर आईडी, आधार कार्ड और आपका राशन कार्ड, जो भी आपकी 12th की मार्कशीट का जो भी अभी आप अगर 12th में तो उसका जो है रोल नंबर वाला जो आपको एडमिट कार्ड मिलता है वो भी ले जा सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन मैं कहूँगा आधार कार्ड अगर लेके जाओगे तो ज़्यादा हो जाएगा। हालांकि मैंडेटरी नहीं है कि आधार कार्ड ही लेकर जाना है, कुछ भी ले जा सकते हैं। जो भी आईडी प्रूफ अभी तक मैंने आपको बताया है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट था कि आपको पोस्ट कार्ड साइज जो है वो लेकर जाना है, साथ ही साथ 2 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। अगर इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। अब एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो के लास्ट में, उसको भी देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए।
सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या फिर कोचिंग भी अगर लगा रखी है तो वहां पर हमेशा टीचर अवेलेबल नहीं होता, अपने डाउट कैसे क्लियर करें। तो देखिए एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, डाउट भी आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। बस आपको करना क्या है, एक बहुत ही शानदार ऐप मुझे खुद स्टूडेंट के द्वारा ये पता चला है, Doubtnut app है। Doubtnut app का जो है आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बस क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। कोई भी डाउट अगर आपका आता है, आपको सोल्यूशन नहीं पता है, आपको ये नहीं पता कि आपको आंसर तो आ रहा है लेकिन आपको ये नहीं पता कि ये आंसर आ कैसे रहा है, तो उसको कैसे क्लियर करेंगे। बस प्ले स्टोर में आपको जाना है, Doubtnut app को सर्च करना है, उसको डाउनलोड करिए। ये हर बच्चे के पास होना चाहिए, आप चाहे जिस भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए बहुत अच्छा ऐप है। मैं खुद रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, जो बच्चे मेरे हैं जिनके लिए मैं केमिस्ट्री खुद पढ़ाता हूं, केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट जो भी आते हैं डाउट की कहते हैं सर अब तो Doubtnut से हमारा सॉल्व हो जाता है। तो ये ऐप आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो आपके पास होना ही चाहिए अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। आपको करना क्या है, सीधे प्ले स्टोर में जाना है, आप लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहां से भी जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। मान लीजिए अगर आप बायो के क्वेश्चन लगा रहे हैं और बायो के क्वेश्चन में आपको कोई डाउट आ गया, तो करना क्या रहता है इसमें, सिंपली आपको जो भी क्वेश्चन आपका, चाहे वो हिंदी में हो इंग्लिश में हो, जिस भी भाषा में, आपको क्या करना है, हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन का आपको सीधा उसका पिक लेना है और इसको सेंड कर देना है चारों तरफ से क्रॉप करके। मैं आपको दिखा भी रहा हूँ, वीडियो भी मैं आपको डाल दूंगा जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो इसकी तरीके से जब आप इसको करेंगे तो आसानी से तुरंत आपका वीडियो सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, वहां पर आपका जो भी डाउट होगा सीधा आपका क्लियर हो सकता है।